Hello friends, चोतिश के अनला चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी व्यक्ती की कुंडली में किस किस तरह से विदेश यात्राओं के योग बनते हैं Friends, astrology के अनुसार यदि किसी जातक की कुंडली में विदेश यात्राओं के योग हैं इसके अलावा हमें 10th house को भी देखना चाहिए क्योंकि 10th house जो है व्यक्ति के profession को दर्शाता है इसी तरह 9th house long traveling को और 12th house जो होता है वो विदेश यात्राओं का भाव कहलाता है जबकि लग्ण व्यक्ति के खुद को दर्शाता है यदि friends 10th house, 10th house का सμबन 12th house से हो 10th house और 12th house आपस में यदी कोई सμबन बनाते हो तो ऐसे में व्यक्ति केरियर की सिलसले में विदेश यात्राओं करता है इसमें यदि लगनेश भी इसमें संबंद बनाए यानि कि लगनेश 10th house और 12th house इन तीनों का अगर आपस में संबंद बनता हो तो ऐसे में विदेश यात्राओं के काफी strong योग बनते हैं जैसे कि इस फुर्णी में 10th house के स्वामी जो हैं वो बुद्ध हैं यदि बुद्ध जो हैं वो क्योंकि करने अलग होने की कारण यहां 10th house के स्वामी बुद्ध होने से वो बुद्ध जो हैं वो यदि यहांपन मान लीजे 12th house में स्थित हो जाएंगे तो ऐसे में व्यक्ति के के सिलसले में पिदेश यात्राएं करेगा इसी तरह नाइन्थ हाउस जो होता है वो लॉंग ट्रेवलिंग को दर्शाता है तो यदि उसका सम्मन्द 12th हाउस से बनेगा तब भी लंबी दूरी की यात्राएं होंगी चुकि फ्रेंड्स नाइन्थ हाउस जो होता है वो धर्म यालाता है तो कई बार ऐसे में व्यक्ति धार्मिक यात्राएं भी करता है यहां पर 12th हाउस जो है उसके स्वामी मंगल देव है मान लीजे मंगल देव यहां पर 9th हाउस में आकर स्थित हो जाएं तो ऐसे में व्यक्ति लंबी दूरी की यात्राएं या विदेश लगन या लगनेश का संवन त्वेल ठाउस से हो जाए, तो ऐसे में व्यक्ति के मैं विदेश में साट्रिमेंट के योग बनते हैं, जैसे कि यहां पर लगनेश जो है वो धनू लगने की कुली होने के कारण लगनेश जो है यहां पर ब्रहसपती है, मान लीजे ब्रहस्पती यहाँ पर 12 थाउस में इस्थित हो जाएंगे गुरू या ब्रहस्पती के 12 थाउस में इस्थित होने के कारण यहाँ पर व्यक्ति के विवेश में सैट्लमेंट के योग दर्शाएंगे इसी तरह जो फोर्थ हाउस होता है यह वाला हाउस फोर्थ हाउस वो व्यक्ति के घर को दर्शाता है तो यदि फोर्थ हाउस शुब स्थिति में होता है यानि कि फोर्थ हाउस के जो स्वामी है वो यदि केंदर भावों में या फित्रिकॉंड में स्थित हो तो ऐसे में व्य ब्यक्ति के ग्रोथ जो है वो घर से दूर होती है यदि 4th house का Swamy यहाँ पर 8th house मे इस्थित हो जाये तो व्यक्ति फिर अपने घर से काफ़ी दूर रहता है इसी तर यदी 4th house के Smami जाकर 12 house में इस्थित हो जाये जैसे कि व्यक्ति की विदेश settlement के योग जो है वो बढ़ जाते हैं Friends इसी तरह कुडली का जो 6th house होता है वो जौब को दर्शाता है अता यदि 6th house का संबन 12th house से बने तो ऐसे में व्यक्ति के 6th और 12th का संबन या फिर 6th house और 9th house इनका भी अगर आपस में संबन बनेगा तब भी व्यक्ति की long distance traveling या विदेश यात्राओं के योग नौकरी के सिलसले में तर्शाता है जैसे कि यहाँ पर 6th house के जो स्वामी है वो व्रशव राशी होने के कारण यहाँ पर शुक्रदेव होंगे ज़र शुक्रदेव माल लीजी यहाँ परिस्थित हों तो 6th house और 12th house इन दौनों का आपस में संबन होने से व्यक्ति जॉब के सिलसले में यहाँ पर विदेश यात्राओं करें इसके अलाबा फ्रेंड्स राहू को भी विदेशी planet की तरह देखा जाता है तो राहू की दश है वो भी विदेश यात्राओं को दर्शाता है अता यदि 7th house जो है उसका सम्मन 12th house से बने तो ऐसे में व्यक्ति after marriage कई बार विदेश यात्राएं करता है और 7th house चुकि business का house भी कहलाता है तो ऐसे में कई बार विखती business की सिलसले में विदेश यात्राएं करता है इसी तरह कुंडली का 5th house जो होता है वो education का house कहलाता है तो यदि इसका सम्मन 5th house का सम्मन 12th house से बनता है तब भी विखती education के लिए विदेश जाता है फ्रेंड्स खुंडली का 8th house जो होता है ये भी यात्राओं को दर्शाता है तो इस तरह हमें विदेश यात्राओं के लिए बारीकी से इन सभी house की studies करनी चाहिए तब ही हमें किसी नतीजी पर पहुचना चाहिए तो फ्रेंड्स ये तो थी कुछ जानकारी विदेश यात्राओं से सम्मन दित मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ अन्य महत्तोपुन जानकारियों के साथ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को जोतिश हस्तरेखा और वास्तो से सम्मन दित जानकारियों के लिए सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू सो मच